Hello friends, welcome to my channel. आज बनाएँगे मूली के पराठे। और सर्दियों में मूली बहुत ताज़ी ताज़ी मिलती है और मूली के पराठों का स्वाद भी बहुत ही बढ़िया लगता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने दो मूली ली है और इसको धो करके पोंछ लिया है अच्छी तरीके से। और ये बिल्कुल ताज़ी मूली है, नरम वाली मूली ना ले, उसे ग्रेट करने में दिक्कत होती है। तो मूली को हम छील लेते हैं और बहुत ही आसानी से बन करके तैयार हो जाएँगे हमारे मूली के पराठे। आप मेरे तरीके से पराठे बना करके देखिएगा और स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा, आपके पराठे बिल्कुल भी नहीं फटेंगे।
तो मूली को हमने छील लिया है। अब मूली को हम बीच में से कट कर लेंगे ताकि ग्रेट करने में आसानी रहेगी। तो मूली को हम मोटे साइड से ग्रेट करेंगे, छोटे साइड से नहीं, ताकि मूली के हमें मोटे मोटे लच्छे मिले। मूली को हमने ग्रेट कर लिया है और मूली में बहुत ज़्यादा पानी होता है, तो इसके लिए हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच नमक मिलाएँगे, जिससे जितना भी पानी होगा मूली का सारा निकल जाएगा। और नमक के साथ इसे मिला करके 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। अब पराठे के लिए डो लगा लेते हैं। इसके लिए मैंने दो कप आटा लिया है। इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे और नमक को अच्छे तरीके से आटे में मिला लेंगे और इसका एक सॉफ्ट सा डो लगाएँगे, जैसे नॉर्मल रोटी का डो लगता है उसी तरीके से। तो पराठे हमारे बहुत ही अच्छे तरीके से फूले फूले बनेंगे। डो जितना सॉफ्ट होता है तो पराठे फटते भी नहीं हैं। तो इसको अच्छी तरीके से हम गूंद लेंगे आटे को। तो ये देखिए डो हमारा तैयार है। थोड़ा सा Oil लगा करके इसको एक बार और मिला लेंगे। तो डो हमारा तैयार हो चुका है। इसे हम 10 मिनट के रेस्ट पे रख देंगे। जब तक ये सेट होगा जब तक हम मूली का पानी निकाल लेते हैं। देखिए कितना पानी छोड़ा है मूली ने। अब हम मूली का सारा पानी निकालेंगे। तो इसके लिए हम एक बाउल में पतला सा कपड़ा लगा लेंगे और इसी में सारी मूली को डाल देंगे और इसे अब अच्छी तरीके से निचोड़ेंगे और इसको घुमा घुमा करके सारा पानी निचोड़ लेंगे। जितना हो सके इसको निचोड़ लें ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना बचे। यदि मूली में थोड़ा भी पानी रह जाता है तो पराठे गीले भी होते हैं, उसी से फटते हैं पराठे।
तो ये देखिए, मूली को हमने अच्छी तरीके से निचोड़ लिया और कितना सारा पानी निकला इसमें से। तो देखिए, देखने में मूली कितनी कम लग रही है। अब इसको हम खोलेंगे तो मूली ज़्यादा हो जाएगी। अब मसाले ऐड कर लेते हैं। तो एक चम्मच मैंने ये हरी मिर्च और अदरक को ग्रेट करके लिया है। आधा चम्मच अजवाइन को क्रश करके डालेंगे। आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर। एक चम्मच धनिया पाउडर। एक चम्मच अमचूर पाउडर मिला लेंगे और ढेर सारा हरा धनिया डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे मूली में। तो देखिए मसाले हमारे अच्छे तरीके से मूली में मिक्स हो चुके हैं। अब हम डो को देख लेते हैं। तो डो हमारा अच्छे तरीके से सेट हो चुका है। ये देखिए, जितना सॉफ्ट हमें चाहिए पराठे के लिए उतना सॉफ्ट है। तो चलिए अब पराठा बना लेते हैं। तो लोई हम थोड़ी बड़ी बड़ी लेंगे, नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे थोड़ी बड़ी। सारी लोइयाँ बना लेंगे हम पहले। तो देखिए सारी लोइयाँ हमने बना ली हैं। अब पराठा बेल लेते हैं। तो पहले हम थोड़ा सा इसे रोटी के जैसे बेलेंगे। और अब इसमें मसाला भरेंगे। मसाला ज़्यादा ज़्यादा ही भरेंगे, तभी पराठे खाने में मज़ा आता है। अब इसको हम इस तरीके से उठाते हुए ऊपर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। एक्स्ट्रा आटा जो है उसको हम हटा देंगे और इसको अब हल्के हाथ से इसे प्रेस कर लेंगे। और अब परथन में लगा करके इसको हम अंगूठे को बीच में रखेंगे और साइड से घुमाएंगे ताकि मसाला चारों तरफ अच्छी तरीके से फैल जाएगा। इसे हम जितना हल्के हाथों से प्रेस कर लेते हैं और बढ़ा लेते हैं, बेलने में उतनी ही आसानी रहती है और पराठा हमारा बिल्कुल नहीं फटता है। तो देखिए इस तरीके से मैंने फैला लिया है पराठे को। अब इसको हम हल्के हाथ से साइड साइड से बेलेंगे। तो देखिए पराठा हमारा कितने अच्छे तरीके से बेल रहा है और कहीं से भी आपको फटा हुआ नज़र नहीं आएगा, बहुत ही आसानी से बेल जाता है। घुमा घुमा करके पराठे को अच्छे तरीके से बेल लेंगे।
तो अब देखिए पराठा हमारा कहीं से फटा तक नहीं है और ना ही बेलन में चिपक रहा है। तो पराठा हमारा बेल चुका है। तो तवे को मैंने गर्म होने पहले ही रख दिया था और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखा है। पराठे को एक तरफ से सिकने देंगे। तो देखिए एक तरफ से पराठा हमारा सिक चुका है, तो इसे हम पलट देंगे। जब तक पराठा हमारा दूसरी तरफ से सिकेगा हम एक और पराठा तैयार कर लेते हैं। तो हम लोई को बेल लेंगे, इसमें भी मसाला भर लेंगे और इसको भी इसी तरीके से हम उठाते हुए फोल्ड कर लेंगे। एक्स्ट्रा आटा हटा देंगे। तो ये लोई भी हमने मसाला भर करके तैयार कर लिया है। अब पराठे को देख लेते हैं। तो पराठा हमारा सिक चुका है। अब हम घी लगा लेंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे और पराठे को अच्छी तरीके से सेकेंगे घी लगा करके। आप चाहें तो तेल भी लगा सकते हैं। पराठे को अच्छी तरीके से दबा दबा करके सेकेंगे। तो देखिए पराठा हमारा कितनी अच्छी तरीके से फूल गया। और आप इस तरीके से पराठा बना करके देखिएगा ना, आपका पराठा फटेगा और अच्छे फूले फूले भी बनते हैं। तो पराठे को हम अच्छी तरीके से अलट पलट करके दबा दबा करके सेक लेंगे, जैसे इसमें अच्छा खस्तापन आएगा। तो ये देखिए कितना खस्ता करारा पराठा बन चुका है हमारा। तो बहुत अच्छी तरीके से पराठा सिक चुका है। अब हम पराठे को निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम दूसरा पराठा भी तैयार कर लेंगे। तो उसको भी इसी तरीके से घुमा घुमा करके हल्के हाथ से बढ़ा लेंगे। इसको हल्का प्रेस कर लेंगे ऐसे दबाते हुए और पराठे को हम हल्के हाथ से बेल लेंगे।
तो इसको भी इसी तरीके से घुमा घुमा करके हम बेल लेंगे। तो ये पराठा भी हमारा बेल चुका है। अब सेक लेंगे हम। तो इसी तरीके से हम सारे पराठे बना लेंगे। तो देखिए पराठा हमारा सेक चुका है। अब घी लगा लेते हैं। तो ये पराठा भी हमारा देखिए कितना फूल गया है। तो इसे भी हम अच्छे तरीके से दबा दबा करके अलट पलट करके सेकेंगे। पराठों को इस तरीके से दबा दबा के सेकने से पराठे के कोने भी कच्चे नहीं रहते हैं और ये सब तरफ से काफ़ी खस्ता हो जाता है। तो ये देखिए पराठा हमारा सेक चुका है। अब हम उतार लेंगे। तो अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ पराठे को। तो ये देखिए मसाला कितने अच्छे तरीके से पराठे में भरा हुआ है। पराठे में मसाला भरा भरा रहता है तभी खाने में स्वाद भी आता है और काफ़ी क्रिस्पी भी बने हैं पराठे। मूली के पराठे हमारे बन करके तैयार हैं। आप इसे दही से, चटनी से, अचार से, बटर से किसी से भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो आपको मूली के पराठों की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। लाइक शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।